Today's video is on the topic of cadaveric spasm. This is the fifth video in the series of Thanatology. So let's begin. Cadaveric spasm. तो सबसे पहले हमारे को ये समझना है what is cadaveric spasm. It is also known as intestine instantaneous rigor. तो ये होता क्या है बेसिकली? ये ये होता है कि अगर सपोज़ कोई बंदा डूब रहा है, ठीक है, सपोज़ कोई रिवर है और उसमें बंदा गलती से गिर गया हो, वो डूब रहा है, तो मरने से पहले वो अपने आप को बचाने के लिए पानी में हाथ पाँव मारेगा और जो भी उसके हाथ में आएगा वो पकड़ने की कोशिश करेगा। जैसे कोई पत्थर आ गया हाथ में, जैसे डूब रहा है नीचे की तरफ चला गया, सतह की तरफ पत्थर आ गया, कुछ मतलब कि हाथ में ग्रेवल्स आ गए या कोई प्लांट वगैरह आ गया, तो होगा क्या कि जब वो मर चुका होगा, मरने के बाद आप बॉडी रिकवर करोगे तो बॉडी रिकवर करने के बाद उसके हाथ में आप देखोगे कि ये जो नीचे की मिट्टी होती है, रिवर के बेड साइड में मिट्टी होती है या लेक में या पाउंड में, कि कहीं पे भी वो मिट्टी या कोई कुछ भी और जो भी अवेलेबल प्रेजेंट होगा वो उसके हाथ में रह जाएगा। तो this is known as cadaveric spasm. It has a definition. It is a condition in which the muscle of the body which were in a state of contraction. State of contraction क्यों? क्योंकि he was trying to save himself. तो in a state of contraction immediately before death, continue to be so after death without passing through the stage of primary relaxation. The primary relaxation क्या, अब इसको समझना है कि ब्रेन ने मैसेजेस भेजे मसल्स को कि कॉन्ट्रैक्ट करना है, रिलैक्स करना है, और आपको पता है कि हमारी muscles continue in the state of contraction रहती है, स्लाइट कॉन्ट्रैक्शन रहती है बिकॉज ऑफ द ब्रेन जो मैसेज भेजता रहता है। जब ब्रेन मैसेज भेजना बंद कर देता है तो बॉडी की मसल्स जो होती हैं वो रिलैक्स कर जाती है, वो मैंने Rigor Mortis में आपको बताया था। और तो ये प्राइमरी रिलैक्सेशन जो होता है जब ब्रेन मसल्स को मैसेज देना बंद कर देता है, इफ दैट इज गॉन तो दैट मीन्स कि the stage of primary relaxation will come, but in the cases of the cadaveric spasm it will not come. Next, what are the prone condition और प्रीडिस्पोजिंग कंडीशन? कौन कौन सी कंडीशन होती है in which we will see the cadaveric spasm? The conditions are like sudden death in a state of excitement, fear, severe pain, exhaustion, uh, cerebral hemorrhage, electrocution. Electrocution का मतलब होता है बिजली से झटका लगने से मौत होना। Uh, um, injury to the nervous system, firearm wound to the head, and the con-, uh, convulsant, uh, poisons like strychnine. Strychnine की पॉइजनिंग में भी आपको ये, ये कंडीशन मिलेगी।
तो कौन कौन सी मसल इन्वॉल्व होती है? तो मसल इन्वॉल्व क्योंकि स्पाज्म एक प्राइमरी या वाइटल फिनोमिना है। It originates from the normal nervous stimulation of the muscles. It usually involves voluntary muscles. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार आपको कई जगह पूछा जाएगा कि it involves which type of muscle. It involves voluntary type of muscles. They are more often involved muscles are the muscles of the hand. Sometimes the whole body affected and as seen in the soldier in the battlefield. तो होता क्या है बेसिकली कि कोई सिपाही है और वो जंग के मैदान में अगर वो उसको गोली लग गई है, सर में गोली लग गई, तो होता क्या है कि वो उसको वो अटेंशन में रहता है, इस अटेंटिव पोजीशन में रहता है कि उसको गोली मारनी है सामने वाले को, तो उसका हाथ जो होता है वो ट्रिगर को, को दबाए रहता है और वो जो जो बंदूक होती है, बंदूक का जो पकड़ने वाला हिस्सा होता है वो उसको बहुत फर्मली पकड़े रहता है। तो ये Cadaveric Spasm होता है कि बैटल फील्ड में सोल्जर्स में देखेंगे कि उन्होंने बंदूक पकड़ी हुई है तो पकड़ी हुई है, आप उसे छुड़वा नहीं सकते बहुत आसानी से, तो बिल्कुल भी नहीं छुड़वा सकते। इसके बाद आता है unique feature. There is no other condition that stimulates cadaveric spasm. A great force is required to break the stiffness. It disappears when the rigor mortis disappears. तो इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि rigor mortis जाएगा। It does not uh, passes without interrupting the normal rigor mortis, but it disappears when the rigor mortis disappears. ठीक है, नेक्स्ट आता है इसमें medico legal importance. Medico legal importance इनसे क्या है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि cause and a manner of death can be ruled out, may be ruled out और just. And the cases of drowning क्या होता है कि मैंने आपको जैसे एग्जांपल दिया कि अगर पॉन्ड में डूब रहा है और वो अपने आप को बचा रहा है तो उसके हाथ में जो भी आएगा वो अपने आप को पकड़ के बाहर खींचने की कोशिश करेगा। तो उस समय उसको जब वो नहीं कर पा रहा है, वो डूब रहा है, तो क्या करेगा वो अपने को बचाने के लिए हाथ पाँव मारेगा और उसके हाथ में जो आएगा तो उस समय उसके हाथ में मिट्टी आ सकती है, पत्थर आ सकते हैं, कोई तरह के वीड या प्लांट्स वगैरह कुछ भी होगा तो वो आ सकते हैं, तो वो उसके हाथ में मरते समय तक रह जाएँगे। अच्छा, इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट है होमिसाइडल केसेस में क्या होता है, the disease में grab some part of the clothing, button, foreign hair and of the assailant with whom he or she is struggle prior to the death. तो मरते हुए क्या होता है कि कहते हैं ना कि आ, कातिल जो होता है आ, अगर किसी को मार रहा है तो जो जिसको मार रहा है वो अपने आप को बचाने के लिए ए, क्या करेगा, उससे आ, उसको धक्का देगा, उसको हटाएगा। तो उस हटाने के प्रोसेस में उसके हाथ में उसका बटन या उसकी कपड़े का कोई छोटा सा पार्ट या उसके बाल, इस तरह से बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं जो उसके हाथ में रह जाती है। और वो पेशेंट जो बंदा है वो मर जाता है, मरने के बाद भी आप उसके हाथ से वो छुड़वा नहीं सकते। तो ये Cadaveric Spasm में इंस्टेंटेनियस राइगर बोलते हैं इसे, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है होमोसाइडल केसेस में क्योंकि बहुत सारे manner of death and the cause of death वो रूल आउट कर देता है in the cases of homicidal death. और फायर आर्म इंजरीज या स्टैब वुंड में क्या होता है, जब पिस्टल और नाइफ होता है, वो वो जो बंदा जो मार रहा है, कातिल अगर किसी को मार रहा है तो वो विक्टिम जो होता है, विक्टिम उसे बहुत ज़ोर से पकड़ लेगा और जो एविडेंस बन जाता है कि हाँ किसी ने मारा है। If suppose कई केसेस में क्या होता है कि उस कातिल ने बंदूक से मारा, मारने के बाद क्या करते हैं कि वो उसके हाथ में बंदूक रख देता है ये दिखाने के लिए कि वो सुसाइड हुआ है। तो अटेम्प्ट तो मेन करे गए हैं बताने के लिए, परंतु ये पता चल जाता है because rigor mortis do not produce the same firm grip of the weapon as of the cadaveric spasm. तो होता क्या है बेसिकली, इंपॉर्टेंट पॉइंट समझने के लिए ये है कि अगर किसी बंदे ने खुद को गोली मारी तो वो इतनी टाइटली पकड़ेगा बंदूक या पिस्टल इतनी टाइटली पकड़ेगा कि आप उसे छुड़वा नहीं सकते, परंतु अगर किसी दूसरे ने मारी है और आप उसके हाथ में इतनी टाइटली फ्रेम कर ली, आप उसको पकड़वाना चाहोगे तो वो पकड़ेगा नहीं। तो इससे पता चल जाता है कि Cadaveric Spasm आया है, सो आया है तो can be cases of suicide, अगर नहीं आया है can be cases of homicide. तो this can be just, this is a very important medico legal point. तो that's all for this video and that's all for this topic. ये पाँच नंबर में टॉपिक आता है, बेसिकली छोटा सा टॉपिक आता है कि डिस्क्राइब Cadaveric Spasm, पाँच नंबर में क्वेश्चन आ सकता है, तो ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से पढ़िएगा। Thank you.